नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल के नए video में। इस video में हम लोग डिस्कशन करेंगे सिक्सटी सेवेंथ BPSC के बारे में, जिसके बारे में मार्केट में भी काफ़ी हॉट टॉपिक चल रहा है और काफ़ी सारी बातें चल रही हैं, स्पेशली जब नए चेयरमैन आ गए हैं, ऑनरेबल चेयरमैन नए BPSC के, जिनका नाम है श्री अतुल प्रसाद जी। तो मोस्ट प्रोबेबली वो जो नई जो डेट्स आएंगी वो इनके द्वारा ही, मतलब उस पर सिग्नेचर होगा इनका ही, और यही उसको हमारे सामने लेकर के आएंगे, वेबसाइट पे अपलोड होगा। तो फ़िलहाल जो बातें चल रही हैं, स्पेशली कल जब सिक्सटी सिक्स BPSC का रिज़ल्ट आया, जनरली BPSC का ट्रेंड ये रहता है कि वो अपने प्रीलिम्स के पहले एक रिज़ल्ट दे देता है। तो ये अगर ट्रेंड ट्रेंड इस बार भी रहता है तो मेरा मानना है कि जो सिक्सटी सेवेंथ BPSC है उसका जो एग्ज़ामिनेशन है वो बहुत ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए। हो सकता है कि वो अगस्त लास्ट वीक में ना हो, लेकिन इसका ये मतलब एकदम नहीं है कि सितंबर में ये एग्ज़ाम नहीं हो सकता। कुछ लोगों का कहना था कि अक्टूबर में, मेरी भी जैसे बात हुई थी वो लोग सबने यही कहा था कि अक्टूबर में हो सकता है एग्ज़ाम हो, सितंबर में ना हो, क्योंकि काफ़ी सारे ईओयू का जो जांच चल रहा है वो अभी चल ही रहा है और जब तक वो आता नहीं है तब तक उस पर मतलब कुछ एक क्लियरली नहीं कहा जा सकता, क्योंकि बिना हंड्रेड परसेंट फेयर एग्ज़ाम के सिक्सटी सेवन्थ का लेने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो अगर एग्ज़ामिनेशन होना है तो वो फेयर हो, ताकि जो भी एग्ज़ाम जो स्टूडेंट देते हैं, जो डिज़र्विंग कैंडिडेट हैं वो सेलेक्ट हों, ऐसा नहीं कि कोई बैकडोर एंट्री हो जाए, वैसा ना हो। तो इसके लिए जो सिक्सटी सेवन BPSC है वो पूरी तरीके से फुल प्रूफ होगा। एट हंड्रेड टू वैकेंसीज़ हैं इसमें, प्लस इसमें काफ़ी ज़्यादा एसडीएम के पोस्ट्स हैं, डीएसपी के पोस्ट्स हैं। तो इसलिए क्या होता है कि ये एक अच्छा एग्ज़ामिनेशन है, तो अगर इसमें अच्छे लोग जाएंगे तो जो हमारी जो स्टेट है उसका फ़ायदा होता है। तो इसके लिए ये एग्ज़ामिनेशन अगर जैसा कि न्यूज़पेपर ने बोला था कि सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त को इसका एडमिट कार्ड आएगा, तो अगर ऐसा होना होता तो शायद अभी तक कोई नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता था, लेकिन ये BPSC ये कभी भी कुछ भी कर सकता है, खुद उसको भी नहीं पता होता है कब क्या कर जाए। तो ठीक है, देखते हैं, हम लोग वेट करेंगे, हमारा काम है वेट करना, और जो जब जब भी एग्ज़ाम हो तो हम लोग का जो सिलेबस है उसको अच्छे तरीके से पढ़ना। मेरा मानना है कि आप लोग सब, सभी लोगों की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हो रही होगी, स्पेशली जो कोर सेक्शंस होते हैं, करंट अफेयर्स हो गया, बिहार स्पेशल हिस्ट्री और साइंस, तो इन सब का आप बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। साथ ही आप किसी भी जो पोर्शन है उसको नेगलेक्ट नहीं कर रहे होंगे, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी टफ है। छः लाख दो हज़ार दो सौ इक्कीस लोग हैं जो कुल एग्ज़ामिनेशन में बैठेंगे, और काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि जो एबसेंट हो गए थे आठ मई को, क्या वो वापस से एग्ज़ाम दे सकते हैं? तो हाँ, बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि वो एग्ज़ाम आपका ऐसे भी कैंसिल हो गया तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है कि कौन प्रेजेंट थे कौन एबसेंट थे। तो आप दे सकते हैं और बिल्कुल आपको अच्छे से तैयारी करनी चाहिए, और आप लोगों की तैयारी मेरा मानना है कि अच्छी चल भी रही होगी। तो उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे से तैयारी करें और एग्ज़ाम को फ्लाइंग कलर्स में क्लियर करें। जैसे कि सिक्सटी सिक्स का कल आपने रिज़ल्ट देखा होगा, तो उसमें जो भी लोग सेलेक्ट हुए हैं उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई।
तो अगर आप video यहाँ तक देख लिए हैं तो video को लाइक करें, दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको दोस्तों के साथ शेयर करें और bell icon दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching and all the very best for your examinations.